Hello friends, welcome back Smart Learning Steps, Asha Sharma. So I hope you all will be fine. जैसे कि हम फिलहाल इन दिनों one Word Subsititution कर रहे हैं और इसी को हम आज भी कंटिन्यू करेंगे इन अ पार्ट। और आज हम पार्ट करने वाले हैं 7th, और इस पार्ट के अंदर हम आज क्या डिस्कस करेंगे, include one word which is our various type of the speech and the works, written work. आज हम स्पीच और रिटन वर्क यानी कि जब भी हम कुछ लिखते हैं तो उसके लिए कौन सा one Word यूज होता है, पर्टिकुलर इसकी क्राइटेरिया होते हैं। एंड सेकंड होता है कि हम कौन सा स्पीच यानी कौन सी लैंग्वेज, कौन सी बोली या भाषा यूज करते हैं। तो आज मैं पार्ट 7 में one Word Subsititution के अंदर वही आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। आज हम करेंगे various speech and written work. ये हमारा 7th part of the one word है। तो चलिए टाइम को ज्यादा वेस्ट ना करते हुए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है फ्रेजेस और यहाँ मैंने लिखे हैं one word. As the same way है you can see phrases and here is a one word. अब आते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं वेरियस स्पीच की, मतलब क्या बोलते हैं, क्योंकि one Word एग्जाम्स में किस तरह से आपको अटेम्प्ट करना होता है कि आपको एक स्टेटमेंट आती है और आपसे बोला जाता है कि इसके लिए एक वर्ड में आप रिप्लाई करो। जैसे हम हिंदी में बोलते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, in a same way in English we can use one words for a one phrase. So सबसे पहले हम बात करते हैं वन फ्रेज की। जैसे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ लिखा हुआ है book containing all the published work of an author. तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि वो एक बुक जब एक ऑथर लिखता है उसके अंदर वो अपनी पब्लिश बुक के सारे कंटेंट को ऐड करता है तो उसको क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं ऑमनीबस। <clears throat> अब ऑमनीबस क्या होता है? ऑमनीबस का मतलब होता है कि एक बुक जो कि एक ऑथर के द्वारा पब्लिश की गई है और उसमें उसने अपने सारे उस बुक के सारे कंटेंट को इंक्लूड किया है, that will be our omnibus. इसके बाद हमारा आता है नेक्स्ट टेलीग्राफ। टेलीग्राफ क्या होता है? A return message for a place. जब आप दूसरी जगह के लिए एक रिटर्न मैसेज देते हो तो उसके लिए हम स्पीच यूज करते हैं टेलीग्राफ। ये हमेशा तब यूज किया जाता है कि जब हम एक रिटर्न मैसेज देते हैं कि हमें दूसरी प्लेस से हमें शिफ्ट होना होता है, हमें दूसरी प्लेस के लिए जाना होता है, तो वहां पे जो ऑफिशियली होता है वो होते हैं हमारे रिटर्न मैसेज। उसके लिए हम one Word टेलीग्राफ का यूज करते हैं। उसके बाद हमारा आता है इनफॉर्मल लैंग्वेज। इनफॉर्मल लैंग्वेज का one Word क्या होगा, वो होगा हमारा कॉलिक्वल। कॉलिक्वल क्या होता है कि इनफॉर्मल लैंग्वेज जो हम अपनी डेली लाइफ में लैंग्वेज यूज करते हैं। एक होती है ऑफिशियल लैंग्वेज, एक होती है जिसे हम बोलते हैं फॉर्मल लैंग्वेज, एक होती है इनफॉर्मल लैंग्वेज। इनफॉर्मल लैंग्वेज अपने घर में अपनी फैमिली अपने फ्रेंड्स के साथ यूज करते हैं, ठीक है, तो वो हमारी होता है। उसके लिए one Word अगर लिखा जाए तो वो होगी, इसकी स्पीच होती है कॉलिक्वल। नेक्स्ट आता है सर्कमलोकेशन। सर्कमलोकेशन का मतलब होता है a method of talking indirectly.
अभी क्या है मेथड ऑफ टॉकिंग इनडायरेक्टली, जब आप डायरेक्टली किसी को हर्ट, किसी को पिंच या किसी के इंसल्ट डायरेक्ट शब्दों में ना करके इनडायरेक्ट वे में आप उसको पॉइंट आउट करते हो। आप उनको कई बार क्या होता है कि हमें किसी से प्रॉब्लम है तो हम उसे डायरेक्ट सीधा शब्दों में ना बोल के घुमा फिरा के बोलते हैं, तो उसी को बोला जाता है इनडायरेक्ट टॉकिंग। जब भी आप इनडायरेक्ट लैंग्वेज से, इनडायरेक्ट वर्डों से सामने वाले को नीचा दिखा रहे हो या उसका इंसल्ट कर रहे हो या उसको शेम फील करवा रहे हो, तो उसके लिए वन वर्ड होता है सर्कमलोक्शन। ठीक है, सर्कमलोक्शन का मीनिंग वही होता है कि जब आप किसी इंसान को सीधा सीधा मुंह पे ना बोल के घुमा फिरा के उसको परेशान कर रहे हो, उसका इंसल्ट कर रहे हो, जो भी आप इस तरह की ट्रिक्स यूज करते हो तो वो हमारा वन वर्ड ये होता है। Okay, which is our circumlocution. उसके बाद हमारा आता है फॉरगिविंग टॉक। फॉरगिविंग क्या टॉक, इसका मतलब होता है कि कुछ लोगों को आदत होती है बहुत बड़ा चढ़ा के बोलने की, बहुत शो ऑफ करने की, दिखावा करने की, तो उसके लिए वन वर्ड हमारा होता है मैग्निलोक्वेंट। ये इसका मतलब क्या होता है कि जब आप किसी सामने के वाले किसी और इंसान के सामने, ठीक है, बहुत बड़ा चढ़ा के बोल रहे हो, बहुत ज्यादा शो ऑफ करके दिखा रहे हो, हम ये हैं, हमने ये किया है, वो किया है, तो सामने वाले इंसान को समझ में आता है कि आप थोड़ा ओवर हो रहे हैं। तो जब हम किसी भी चीज को ओवर करके बोलते हैं, ठीक है, तो उसके लिए हम यूज करते हैं वन वर्ड मैग्निलोक्वेंट। उसके बाद हमारा आता है इलोक्वेंट। इलोक्वेंट का मतलब क्या होता है? Expressive in use of words. जब आप ऐसे वर्ड्स मतलब बहुत इफेक्टिव और पावरफुल वर्ड करके सामने वाले को इम्प्रेस कर लेते हो, यानी कि जब आप सामने वाले को अपनी बातों से सेटिस्फाइड कर लेते हो, तो उसको हम स्पीच में यूज करते हैं इलोक्वेंट। ये मोस्टली कौन करते हैं? पॉलिटिशियन। ठीक है, आप जब एक पॉलिटिक्स फील्ड में होते हो तो वहां पे क्या आप किस तरह से अपनी बातों से सामने वाले को सेटिस्फाइड कर पा रहे हो, तो वहां पे हमारा एक्सप्रेस करने का तरीका कि हम कैसे एक्सप्रेस कर रहे हैं, कैसे सामने वाले को सेटिस्फाइड कर रहे हैं, कैसे अपनी बात को प्रेजेंट कर रहे हैं, उसी के लिए अगर स्पीच की बात करें in a one word we will use eloquent. के लिए। उसके बाद अब ये सेक्शन तो था हमारा वेरियस स्पीच, ये हमारा सेक्शन है रिटन वर्क। ये सेक्शन I hope आपको बहुत अच्छे से बहुत जल्दी समझ में आएगा, क्योंकि इसमें काफी वन वर्ड्स ऐसे हैं हम जो डेली लाइफ में यूज करते हैं। जैसे यहाँ पे हमारा फर्स्ट है a signature of a celebrity. हम जब भी किसी भी सेलिब्रिटी, किसी भी फेमस इंसान का सिग्नेचर लेते हैं तो हम उसको बोलते हैं ऑटोग्राफ। मोस्टली आपने मूवीज में, सीरियल्स में देखा होगा कि मैं उसका ऑटोग्राफ लेना चाहता हूँ, मैं उसका बहुत बड़ा फैन हूँ। तो ऑटोग्राफ का मतलब होता है जब आप किसी फेमस इंसान का सिग्नेचर लेते हैं तो उसको रिटर्न वर्क में बोला जाता है ऑटोग्राफ।
नेक्स्ट आता है प्रियम्बल। प्रियम्बल का मतलब होता है an introductory statement. Introductory statement क्या होता है कि जब भी हम कुछ भी लिखना स्टार्ट करते हैं तो हमारी जो स्टार्टिंग की लाइनें होती हैं, ठीक है, that is our starting statement, that will be our preamble. Preamble का मतलब होता है शुरुआत की लाइन। कोई भी content doesn't matter, it will be our paragraph, it will be our quotation, we don't know, but जब भी हम कुछ भी लिखना स्टार्ट करते हैं तो उसकी स्टार्टिंग लाइन को हम बोलते हैं प्रियम्बल। उसके बाद आता है बायोग्राफी। बायोग्राफी क्या होता है कि जब आप किसी एक दूसरे इंसान की लाइफ के बारे में लिखते हो, हम जब किसी दूसरे इंसान का उसको पूरी लाइफ को एक्सप्लेन करते हैं एक बुक के अंदर, तो उसको हम बोलते हैं बायोग्राफी। ओके, नेक्स्ट आता है ऑटोबायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है कि जब हम खुद की लाइफ के बारे में एक स्टोरी लिखते हैं, जब हम मोस्टली बुक पब्लिश करते हैं कि मैंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी है, हम जब खुद को ही प्रेजेंट करते हैं एक स्टोरी के अंदर, एक बुक के अंदर, तो वो हमारी होती है ऑटोबायोग्राफी। जैसे writing of one's own life story, जब खुद की जिंदगी की कहानी लिखते हैं तो उसे हम ऑटोबायोग्राफी कहते हैं, और हम जब किसी और की लाइफ के बारे में लिखते हैं तो उसे हम बायोग्राफी कहते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है लेकॉन। ठीक है, लेकॉन का मतलब होता है few words packed with meaning. इसका मतलब होता है कि कम शब्दों में अपनी बात को बहुत अच्छे से शो करना, यानी कि कुछ शब्द बोलो लेकिन इतने इफेक्टिव बोलो कि सामने वाले को पूरी तरह से आप सेटिस्फाइड कर सको। मोस्टली क्या होता है कि आप स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा इफेक्टिव इसलिए है क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमें कोई पैराग्राफ आता है और बोला जाता है write in a 20 words, write in a 50 words, ठीक है, तो कम शब्दों में ज्यादा से ज्यादा उस चीज को क्लियर करना, तो उसके लिए हम जो वर्ड मैट यूज करते हैं वो हमारा होता है लेकॉनिक। लास्ट हमारा आता है सोलिलोकी। सोलिलोकी मतलब होता है a speech of oneself alone. इसका मतलब होता है कि जब आप खुद से ही बातें करते हो और कोई और नहीं होता है उस वक्त, तो उसके लिए हम one Word यूज करते हैं सोलिलोकी। ये मोस्टली यूज किया जाता है थिएटर साइट्स में। हम जब थिएटर्स में कोई एक्ट वगैरह करते हैं तो जब उस स्टेज पे या तो सिर्फ एक एक्टर हो या एक एक्ट्रेस हो, कोई और ना हो, और वो खुद से ही बातें करे, तो उसको बोलते हैं हम soliloquy. So I hope guys ये जो मैंने आज आपको लैंग्वेज और जिसके अंदर था वेरियस स्पीच और रिटर्न वर्क, ये जो मैंने आपको समझाया है, बताया है, आपको अच्छे से समझ में आया होगा। बट don't worry, अगर आपको कोई भी डाउट होता है या कुछ चीज समझ में नहीं आई है तो प्लीज आप अपने व्यूज, अपने डाउट्स, अपनी प्रॉब्लम को जरूर शेयर कीजिए और मैं डेफिनेटली I am sure कि मैं आपका सारी क्वेश्चन, सारी क्वेरी का रिप्लाई करूंगी। और अगर आपको ये आज का वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज गाइज ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें एंड चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है so please like, subscribe my YouTube channel Smart Learning Steps presented by Asha Sharma.
And thank you so much for watching this video. Have a good day.